नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्लिपी क्लासिस में पिछले तीन दिनों से इस गाड़ी और इसकी तस्वीर ने देश को जगजोर के रखा हुआ है देखते हैं इसके पीछे जुड़े एक्ट यानि की जुविनल जस्टिस एक्ट के बारे में 15 and a half year old son of a reality businessman was driving that vehicle और उस व्यक्ति के लेके जो आगे की घटनाएं हुई है उसमें country में और social media में बहुत जादा news और चर्चा का विशह बन गया अगले दिन जब उस व्यक्ति को जो की 18 साल से कम उम्र का है जुविनल जिस्टिस बोर्ड के पास ले जाया गया तो उन्होंने उसे बेल दे दी साथ ही में कुछ हिदायते दे दी जैसे की ऐसे लिखे on road safety etc और उसे release कर दिया लेकिन Wednesday को इसी जुविनल जिस्टिस बोर्ड ने उन्हें June 5 तक कह दिया कि वो observation care home में रखा जाए जेल क्यों नहीं भेजा गया इनको आईए जानते देखे juvenile justice care and protection of children act was passed in 2050 इसका मतलब यह नहीं है कि इससे पहले juvenile justice के लिए कानून नहीं होता था साल 2000 में पास किया गया था juvenile justice act पर उसमें कुछ inadequacies देखी गई थी खास तोर पे निर्भया rape case के बाद justice वर्मा committee ने उसमें कुछ drawbacks बताए और उस drawbacks के basis पे एक नया और reformed कानून पास किया गया juvenile justice care and protection of children act इस act को लोकसभा राजसभा से असेंट मिलने के बाद 31 December 2015 के बाद से apply किया जाने लगा बेसिकली इस act के अंदर juvenile justice board बनाया जाता है लेकिन उससे पहले we'll discuss about what are the changes that have been brought by this act सबसे पहले juvenile शब्द जो होता है आम भाशा में common भाशा में एक तरीके से criminality से associated है ठीक है अगर आप western countries की terminology भी देखोगे तो वहाँ पर ऐसा बोलता है कि तुम्हें juvie cell में भेज दिया इसलिए इस particular term को change किया गया और child और child in conflict with law ये term इस्तमाल होते हुए देखेंगे आप इस particular कानून में so that because there will be many children who will be in conflict with law in conflict with law का मतलब है कि हो सकता है कि वो किसी तरीके का criminal offense करते हुए पाए जाते है तो ऐसे बच्चों के लिए हम juvenile शब्द यहाँ पे use नहीं करेंगे कुछ definitions most importantly categorization of offense किया गया यानि किस प्रकार का offense एक heinious offense है किस प्रकार का offense एक serious offense है और किस प्रकार का offense एक petty offense है इन तीन categories में उसे divide किया गया already existing Indian criminal law के अंदर अगर किसी भी crime में आपको 7 साल से जादा तक की सजा मिलेगी तो minimum punishment जहाँ पे minimum है यह minimum punishment जहाँ पे 7 साल से जादा की है वो heinious offense कहलाएगा यह याद रखना है क्योंकि आगे मैं इसके बारे में और बताऊँगा serious offense वो होगा जिसमें 3 से 7 साल की imprisonment हो और एक petty offense वो होगा जिसमें maximum 3 साल की imprisonment हो अब this is very relevant because the new juvenile justice act that is 2015 act has certain changes and provisions regarding this तो इसे आब याद रखिए इसके अलावा यह particular कानून एक juvenile justice board बनाने के लिए कहता है जो भी children in conflict with law है उनका trial normal court में नहीं चलेगा there are exceptions which I'll talk about juvenile justice board एक judicial body है जिसमें इन बच्चों को सामने लेके आया जाएगा इस juvenile justice board में तीन member रहेंगे और हर एक district में state government को कहा गया है कि आपने एक juvenile justice board बनाना है तीन member में से एक member जो होंगे वो metropolitan magistrate या judicial magistrate यानि की judge होंगे जिनके पास कम से कम तीन साल का experience रहेगा और बाकी के दो members social workers हो सकते हैं और उसके लिए भी इन्होंने बताये कि कौन से criteria apply कर सकते हो to appoint social workers इसके अलावा दूसरा institution जो इसमें बनाया गया है वो है child welfare committee हर district में child welfare committee भी बनाई जाएगी ताकि जो भी children in conflict with law है उनकी learning process उनकी nutritional process उनकी rehabilitation process उनकी psychological counseling process इन सारी चीजों का ध्यान रखा जाए अब जैसे ही कोई बच्चा बच्चा यानि की child इसमें है 18 years से below आगे मैं 16 to 18 years के बारे में बात करूँगा so if any child, child means below 18 years of age who is in conflict with law is apprehended by the police तो उसे सबसे पहले तो normal police lock up में नहीं रखा जाएगा एक special juvenile police unit में रखा जाएगा इसके साथ साथ जैसा की normal कानून में होता है हमारे देश के एक 24 घंटे के time period के अंदर उस बच्चे को लेके जाया जाएगा JJB यानि की juvenile justice board के पास और इसके बाद juvenile justice board ascertain करेगा preliminary कि क्या उसको bail देनी है या उस व्यक्ति को एक child care home में भेजना है अब इस particular case जिसकी हम बात कर रहे हैं उसमें जब juvenile justice board के पास ले जाया गया उस दिन एक ही member जो की non judicial member थे present थे और उन्होंने कहा कि इसको bail दे दो child care institution भी नहीं बेजा उसको और नहीं उसको कोई सजा सुनाई because अभी सजा सुनने का time नहीं था initial hearing में बस ये ascertain करना था कि इस बच्चे की custody या remand या इसकी presence कहां पे होगी that was the only purpose कि इसको discuss नहीं किया गया उसके बाद अब बात आती है offences की और अब बात आती है age categorization की जो बच्चे 16 से 18 साल की उम्र में है अगर वो heinious offense करते हुए पाए जाते हैं तो heinious offense आपको याद होगा मैंने बताया था क्या होता है अगर वो heinious offense करते हुए पाए जाते हैं तो ऐसे बच्चों को as an adult भी try किया जा सकता है It is not a compulsion that every such child will be treated as adult But juvenile justice board की ये responsibility होगी कि वो अपनी preliminary assessment करे उस preliminary assessment में बच्चे की psychological counseling और testing करे जिससे ये ascertain किया जाए कि क्या उसे adult की तरह try किया जाना चाहिए या नहीं निर्भया case के बाद ये particular amendment specifically लाया गया क्योंकि बहुत सारे बच्चे who are on the cusp of adulthood 16, 17, almost 18 years के जो बच्चे होते हैं ये argue किया गया कि उनकी mental development almost adult जितनी है तो उनको इस तरीके का leeway क्यों खास तोर पे heinious offenses में तो इसको add किया गया अब juvenile justice board के पास 3 महिने का time होता है जिसमें वो ये ascertain कर सकता है अपनी preliminary assessment से कि इस बच्चे को adult की तरह try करना है या इसको child की तरह try करना है अगर तो बच्चा child की तरह try होता है child की तरह every 16 year old और below 16 year old will be tried as a child and 16 to 18 in cases of heinous offenses but not found to have the mental capacity of an adult by the juvenile justice board they will also be treated as a child तो जो child के लिए judgment होगा, outcome निकलेगा वो यही juvenile justice board ही देगा लेकिन जब यह कह दिया जाएगा कि इसे adult की तरह try किया जाए तो फिर इसका case children's court में भेज दिया जाएगा हर एक state को यह कहा गया है कि जहां जहां पे आपका sessions court है sessions court क्या होता है? district level पे criminal court है वहाँ पे एक special children's court भी आपको बनाना चाहिए children's court और भी कानूनों को cater करते हैं for example POXO Act Protection of Children from Sexual Offenses Act और इसके अलावा National Commission for Protection of Child Rights Act जो 2005 में पास हुआ था उसके अंडर भी children's court में ही offences इसका trial होता है तो अगर वो 16 से 18 साल का है और heinious offence पाया जाता है करते हुए और allegation heinious offence का है और अगर psychological assessment के बाद लगता है कि इसे as an adult try कर दिया जाना चाहिए तो juvenile justice board से वो case चला जाएगा children's court में और children's court फिर उसे adult की तरह try करेगा ध्यान रखने वाली बात इस कानून के अंदर ये है कि जो भी बच्चे हैं या child है उनको कभी भी jail की सजा नहीं सुनाई जाएगी उनको एक child care institution के अंदर रखवाया जाएगा और 21 years तक assess किया जाएगा कि उनमें कोई सुधार आया है या नहीं आया है तो कहने का मतलब है कि there will be an ambit of punishments that the juvenile justice board can give but it can never imprison you for jail जेल वाला काम अलग से children's court में ही होगा दोस्तों अगर आप detail में 2025 की त्यारी करना चाहते हैं जिसमें holistically general studies plus essay का content, testing, सब कुछ आपको available होगा तो आप avail कर सकते हैं हमारे new batch of UPSC 2025 को और discount के लिए early bird 25 code इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों वापस आते हैं जब भी किसी बच्चे को ये प्रूव किया गया है कि वो 16 साल से कम है या उसने heinious offense नहीं किया है तो उसको बहुत सारे options दिये जा सकते हैं या juvenile justice board उसको बहुत सारी सजाएं दे सकता है कहीं बार उसे घर जाने दिया जाता है depending upon the offense not in all offense but depending upon offense उसे group counseling activities में जाने के लिए बोला जाता है community service करने के लिए बोला जाता है या किसी child या parent या guardian से fine मांगा जाता है so there can be a lot of scopes of punishment and one of the punishment is he could be sent or she could be sent to a child care institution लेकिन अगर उसे as an adult try किया जा रहा है तो फिर children's court उसे कोई भी jail की सजा सुना सकता है जिसकी हम बात कर रहे है तो as an adult the law will change as a child only juvenile justice board is going to give you the punishment and that punishment can never be a life imprisonment that punishment can never be a death penalty ये भी कानून में लिखा गये कि अगर child की तरह try किया जा रहा है तो कभी भी उसे life imprisonment या death penalty नहीं भेजा जाएगा अगर उसे कोई सजा सुनाई जाती है माल लीजे कि उसे 20 साल sorry 10 साल 15 साल की सजा सुनाई जाती है तो 21 years तक तो उसे child care institution में रखा जाएगा या juvenile homes जिसे बोलते हैं रखा जाएगा और 21 years के बाद assessment करने के बाद देखा जाएगा कि उसको बाकी के साल jail भेजना है या there is also an option कि अगर उसको release कर देना है with all the other provisions तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है जब हम juvenile justice की बात करते हैं दोस्तो अगर आप चाहते हैं juvenile justice act के अंदर जो adoption से related provisions है वो भी मैं discuss करूँ क्योंकि ये कानून adoption से भी deal करता है तो comments में मुझे बताईए tell me that if you want a discussion on adoption related provisions as well and 2021 में जो change हुआ था उसके बारे में भी मैं discuss करूँगा comment section में मुझे juvenile justice लिखके बताईए and I will discuss those provisions as well तब तक के लिए धन्यवाद